आप काफी थके हुए रहते हैं दिन भर में या तो फिर आपको कोई भी काम करने की इच्छा ने होती है उसका कारण हो सकता है आपको कोई nutritional deficiencies है आपको या कई और कारण हो सकते हैं तो आज हम देखेंगे कि ऐसे क्या कारण है जिसकी वज़े से आप दिन भर ठके हुए लगते हैं फटीग लगते हैं ऐसे लगता है कि बस सो जाए और कुछ भी काम ना करें So let's just see आपको अगर दिन भर में ठकान लगती है या फिर tiredness और फटीग लगता है तो उसके primary three reasons हो सकते हैं या तो आपको काफी stress है stress अलग-अलग type के हो सकते हैं उसके बारे में मैं थोड़ा बाद में बात करूंगी या तो आपको कोई nutritional deficiencies हो सकती है या तो फिर कोई underlying medical issues है जो आपको symptoms की तौर पे tiredness और फटीग दिखा रहा है तो let's just see one reason at a time तो थकान और फटीग का पहला कारण हो सकता है nutritional deficiencies अब ये nutritional deficiencies क्या होते हैं हम लोग जो खाना दिन भर में खाते हैं उसमें अनेक nutrients हम लोग को मिलते हैं लेकिन अगर ये nutrients अच्छी तरीके से body में absorb नहीं हो पाएंगे तो हम लोग को दिखेंगे nutritional deficiencies या तो फिर ये अगर खाने में हमको अच्छी तरीके से ना मिले falling short in the food फिर दिखते है nutritional deficiencies most common nutritional deficiencies दिखते है वो है iron की deficiency, B12, vitamin D की deficiency और to some extent folic acid की deficiency दिखती है अब ये हम लोग कैसे समझ ले कि हमको ये particular nutrient की deficiency है पहले तो blood work या फिर blood test करने से हमको easily समझ में आ जाएगा कि हमको nutritional deficiencies है क्या नहीं उसमें से आपको एक nominal blood test लेना है फिर उसका जो report आता है वो आपको doctors को दिखाना है फिर doctors आपकी मदद करेंगे समझने के लिए कि आपको कोई deficiencies है क्या तो nutritional deficiencies दो किसम की होती है या तो फिर कोई severe nutritional deficiency होती है पर example अगर आप hemoglobin की deficiency ले लो तो below 10 अगर होता है तो हम लोग मानते उसको highly deficient तो उस time पे आपको medical health या फिर tablets की help लेनी पड़ती है लेकिन अगर borderline deficiency हो माने अगर 11-12 hemoglobin हो जो आपका about 13-14 होना चाहिए तो फिर food से या फिर आप जो अहार ले रहे हो उससे आपको corrections हो सकती है तो अगर आप आपका blood work कर लोगे तो उसमें easily समझ में आएगा कि आपकी deficiency severe है medical help लेनी पड़ेगी या फिर borderline है और फिर खाने से आपको manage आप कर सकते हो तो दोनों जगे पे अगर severely deficient हो तो doctor help कर सकते है और borderline deficiency है तो फिर nutritionist आपकी definitely help कर सकती है उसमें लेकिन आपको तीन मेने में एक बार nutrition analysis या फिर blood work करके ही लेना चाहिए ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपको कोई nutritional deficiencies नहीं है ना जिसकी वज़े से आपको दिन मर में थकान और फटीग लग रहे है ताकि आपको समझ में आए कि you are nutritionally sound or not थकान का अगला कारण हो सकता है कि आपको कोई underlying medical issue हो सकता है जो आपको दिख रहा है आइधर tiredness और fatigue के तौर पे ये underlying medical issue को पहचाना बहुत बहुत जरूरी होता है ये जानने के लिए भी blood test करवाना is a very good idea अभी आपको तो समझ में नहीं आएगा कि आपको blood test कौन सी करनी चाहिए तो अगर आपको थकान काफी दिनों से लग रहा है तो it's better that you go and see a medical practitioner फिर वो आपको कुछ questions पूछेंगे उसके उपर उनको समाज में आएगा कि आपको कोई actually underlying problem है क्या मतलब कोई medical issue है क्या तो the most common medical issue क्या हो सकता है जिसकी वज़े से आपको थकान दिन बर में महसूस हो सकती है इन बोथ males and females thyroid hormone dysfunction या फिर hypothyroidism could be a common cause जिसकी वज़े से आपको थकान हो रही है या फिर आपको ज्यादा नीन दा रही है या फिर दिन धर में irritability हो रही है तो अगर आपको ये काफी दिनों से लग रहा है तो go and see a medical doctor फिर वो आपको advise करेंगे कि आपके T3, T4, TSH हामन को determine करें उसके बाद आपको अगर actually hypothyroidism है तो उसके लिए medical help definitely available है जैसे nutritional deficiencies के लिए होता है वैसे ही underlying medical issues के लिए भी होता है अगर borderline है तो फिर वो lifestyle changes से easily managed हो सकता है लेकिन अगर वो severe है तो फिर medical help लेने की आवश्यक्ता है और उसके साथ lifestyle change या फिर diet modification help कर जाता है दूसरा कारण है जो underlying medical issue हो सकता है is PCOS और PCOD that is polycystic ovarian disorder या फिर polycystic ovarian syndrome ये problem सिर्फ महिलाओं में दिखती है I have made a detailed video about PCOS and PCOD you can see it in the link which is given above पूरी आपको जानकारी जो कुछ भी symptoms है PCOS के किस वज़े सी हो सकती है और पूर के द्वारा उसको कैसे correct कर सकते है ये पूरा का पूरा वीडियो इसमें धिया हुआ है जरूर देख लेना The third reason why you could be feeling tired or fatigue in the day is type 2 diabetes This you'll understand by actually getting a blood work done Random sugar से पहले ही नजर आता है कि आपको आपके sugar levels change हुए है क्या The best way to diagnose if you are a pre-diabetic or then if you could be exposed to diabetes is by getting a blood work done पहले तो हम लोग random sugar estimate कर लेते हैं फिर अगर उसमें कोई changes दिखते हैं या तो फिर second way होता है कि आप अपना PP या फिर fasting sugar कर लो लेकिन best measure जो है वो है Hb1ac which is a cumulative reading of 3 months उसमें अगर दिखता है कि आपकी sugar reading high RE है तो या तो आप pre-diabetic हो सकते हो या फिर आपको actually diabetes है जिसकी वज़े से थकान भी लगती है तो ये आपको doctor की help से समझ में आएगा कि आप affected हो की नहीं फिर उसके हिसाब से आप medicines शुरू करते हैं आप lifestyle भी change कर सकते हैं अगर आप pre-diabetic हो और अगर फिर भी आपको borderline diabetes है तो आपको शायर medicines की ज़रूरत नहीं पड़ेगी diet modification या फिर lifestyle modification से भी आप diabetes को reverse कर सकते हैं लेकिन ये जाना बहुत ज़रूरी है कि आपका blood work क्या कहता है फिर उसके उपर ही आप ilaj कर सकते हो one of the major reasons जिसकी वज़े से आपको tiredness और fatigue दिन भर में लगती है वो है stress अभी आपने ये काफी बार सुना होगा कि stress की वज़े से diabetes की problem होती है blood pressure की issues होते है high cholesterol issues होते है लेकिन ये बात बिल्कुल सच है अभी मैं आपको समझाऊंगी कि ये ऐसे क्यों होता है normal stress या फिर moderate stress is necessary it keeps you more competitive, it keeps you on your toes and ऐसे लगता है कि हम better achievers होते है वो छोटे से stress की वज़े से लेकिन आज कल की lifestyle की वज़े से हम काफी sedentary होते जा रहे है work का stress काफी होता जा रहे है ये अभी work का stress होगा, job का stress या तो फिर होगा multitasking जो housewives होती है, उनको भी काफी चीज़े एक दिन में हासिल करनी होती है या तो फिर working woman होते है, उनको तो काफी चीज़े balance करके पूरा दिन अपना equivalent रखना पड़ता है उसकी वज़े से body constant stress में चलती रहती है अब ये stress की वज़े से क्या होता है stress हमारे nervous system को constantly stimulate करता रहता है उसकी वज़े से हमारी body में हमेशा cortisol के hormone की secretion बहुत ज्यादा होती रहती है अब उसकी वज़े से हमारा heart rate बढ़ता है, blood pressure बढ़ता है, muscles tighten होते है breath faster हो जाती है और ये हैं हमारे body की mechanisms to manage stress ये अगर stress थोड़ी देल तक रहे तो body को वो manage हो जाता है लेकिन आप सोचो, आप दिन भर में काम करते रहते हो, यहां से वहां भागते रहते हो तो फिर ये nervous system constantly stimulated रहता है heart constantly जल्दी से pounding होता है, breath shortness होती है उसकी वज़े से because of constant heart beating fast, blood की pressure बढ़ती रहती है जिसके वज़े से बाद में blood pressure के issues होते है या तो फिर diabetes की शुरुवात होती है क्योंकि जब stress levels बढ़ते है, body की adjustment इस तरीके से होती है कि blood में हमेशा sugar high ही रहना चाहिए इसलिए stress एक ऐसी चीज है जिसकी वज़े से हमेशा हमारे systems stimulated रहते है जिसके वज़े से we can see that diabetes होता है, high blood pressure होता है, high cholesterol होता है तो ये body के mechanisms है to make it more comfortable to the external environment इसलिए stress कम करना बहुत बहुत जरूरी होता है stress कम करने के बहुत सारे उपाय है वो probably में next video में cover करूंगी लेकिन stress की वज़े से हमारे body के उपर और हमारे digestive system के उपर क्या परिणाम होते है वो मैं आपको थोड़ा समझाती हूँ constant stress की वज़े से एक condition develop हो जाती है हमारे digestive system में जिसको हम लोग leaky gut बोलते है अभी ये leaky gut में क्या हो जाता है हमारा जो small intestine है वो toxins body के बाहर निकाल देता है या फिर undigested food material जो है वो small intestine से large intestine में जाता है but because of constant stress इसमें छोटे-छोटे perforations हो जाते है जिसकी वज़े से जो toxins है वो वापस हमारे body में circulate होने लगते है उसकी वज़े से हमारा autoimmune system पूरी तरीके से dysfunction हो जाता है and then we see a condition which is known as inflammation so stress can lead to leaky gut and leaky gut can lead to inflammation and this is all related to you feeling tired and fatigued in the day along with having a lot of digestive issues तो ऐसे हो जाता है कि जब आपका stress level बढ़ जाता है आप जो normal खाना खा रहे हो वो भी अच्छी तरीके से digest नहीं होता है और आपको लगता है कि आपको पेट में दर्द हो रहा है bloating हो रहे है, acidity हो रहे है और oftentimes constipation हो रहा है तो ये पूरी की पूरे चीजे stress से related है Now you might wonder that if you have a leaky gut condition it is not curable unless you get the stress down Yes, definitely you need to get the stress down लेकिन आहार चेंज करने से या फिर आप अगर आहार में कोई misbalance कर रहे हो कोई चीजे कोई junk food ज्यादा खा रहे हो carbohydrates या फिर fats का प्रमान ज्यादा है वो अगर कम करके आप fruits, vegetables और protein food increase करते हो exercise आपके daily routine में डालते हो balanced diet या फिर साथविक आहार consume करने के कोशिश करते हो तो definitely leaky gut symptom और leaky gut syndrome manage हो सकता है So hope you like this video and you understood कि अगर आपको दिन भर में थकान या पिर tiredness लग रही है तो उसके कारण क्या हो सकते है Do not ignore it this is something that could be because of various reasons that I just said Go and see a doctor Go and see a nutritionist understand कि आपको exactly क्या problems हो रही है diet can play a major role in managing your tiredness in the day So to conclude if you're feeling tired and fatigued in the day there could be several reasons to it one could be underlying deficiencies the second could be underlying medical problems and the third is stress hope you will be seeing a doctor soon if you're experiencing anything of this so that you can cure it on time I hope you like this video do subscribe to our channel if you want to know on any other health topics you can write in to us at avanti at avanti-deshpande.com or on the numbers that are given below we'll be happy to help you see you soon you